बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Hi everyone, welcome back to Noore Lazath Kitchen. जो मेरी आज की रेसिपी है रमज़ान का बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, गुड़ का ज़रदा, यानी कि जौगरी का ज़रदा है, मीठा खाना भी बोलते हैं इसको। तो ये थोड़ा आपको प्रॉब्लम होती है, इसके प्रॉब्लम्स भी आपको मैं शेयर करूँगी। तो फटाफट से इजी तरीके से दो आ, दो ग्लास यानी कि हाफ़ किलो का ज़रदा का रेसिपी देखेंगे। तो चलिए जी फटाफट से वीडियो स्टार्ट करेंगे। तो ज़रदा बनाने के लिए दो मैं अच्छे से हाफ़ किलो जो यानी कि गुड़ का सिरप लिया है, हाफ़ किलो चावल लेंगे। जो सिरप है हमें अच्छे से पका के छान लिया है, गुड़ को अच्छे से पका के छान लिया है। तो पानी को गुड़ में बहुत ही कम डालना है। उसके बाद ये जो भी ड्राई फ्रूट्स है, सूखा नारियल नारियल और फली के दाना, खजूर, जो भी आपके पास बादाम वगैरह जो भी है, थोड़ा हेवी ड्राई फ्रूट्स हम इसमें लेंगे, ज़्यादा थोड़ा ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा जाना है। तो उसके बाद है हमें इसमें एक कप ऑफ घी लेंगे। आपके पास घी नहीं है तो आप चाहे तो नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं जो गुड़ का सिरप के बारे में बात कर रही थी, तो वो सिरप है आपको एक चाय का कप थोड़ा सा पानी डाल के ही पकाना है। ज़्यादा पानी डालेंगे तो आपका ज़रदा बहुत ही पानी, यानी कि सिरप बहुत ही पानी हो जाएगा, वो बात को याद रखिए। उसके बाद थोड़ी सी हमें इसमें दालचीनी और लौंग लिया है थोड़ा बघारने के लिए। उसके बाद जो भी हमें ड्राई फ्रूट्स लिया है या मेवा लिया है, सूखा नारियल है, सूखा खजूर लेंगे, उसके बाद बादाम लेंगे, फली के दाना रोस्टेड किया है, इन सारी चीज़ें हैं, क्वांटिटी हमें ज़्यादा रखेंगे तो वो हमें इसमें ऐड करना है। तो घी में अच्छे से इसे रोस्ट कर लेना है। तो हमें एक सिरप रेडी किया था गुड़ का, वो हमें कब ऐड करना है आगे आपको मैं बताऊंगी। तो पहले ये देख ले, तो थोड़ा सा हम इसे रोस्ट कर लेंगे, देख ले इस तरह से। तो मैं क्वांटिटी आपको हाफ़ किलो चावल, हाफ़ किलो गुड़ का मैं आज आपको सिर्फ जर्दे का रेसिपी बता रही हूँ। तो ये मेजर देख ले किस तरह से पकाना है। तो आप चाहे तो नॉर्मल चावल भी यूज़ कर सकते हैं या बासमती राइस भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। तो ये पक रहा है, दो मिनट तक पकेगा। तो आपको वो बात याद रखना है, जो सिरप बनाते हैं तो आप चाय के कप में थोड़ा और कम करके ही पानी डाल के आप सिरप रेडी करना है हाफ़ किलो जौगरी के लिए। तो चावल के लिए हमें एक कप चावल के लिए दो ग्लास पानी का मेजर लेंगे। देख ले, तो मैं तकरीबन चार गिलास इसमें पानी का यूज़ करूँगी। तो ये बहुत ही लोगों के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है कि जर्दे का यहाँ तक अच्छे से पका लेते हैं, पानी के लिए चावल डाल के सारा पक जाता है, जब सिरप डालते हैं वही आती है आपकी प्रॉब्लम।
तो मैं पानी अच्छे से पकने के लिए हम इसे लीड बंद करके रख देंगे। थोड़ा आपका चावल है, चावल के लिए पानी है अच्छे से पकना है। तो चावल अब आप किस तरह से आप जब भी रेडी करते हैं तो थोड़ा अव्वल ही चावल को भीगने के लिए रख देना है। तो मैं दो पाव यानी कि दो ग्लास या हाफ के जी चावल को भीगने के लिए ऑलरेडी रख दिया था। तो ये हमें पानी पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद देख ले तो फाइनली हमारा पानी है अच्छे से पक रहा है, जो इसकी खुशबू अलग से आएगी। उतनी देर तक हमें पानी पका लेंगे। उसके बाद देख ले तो चावल है हमें भीगने के लिए रखा था। मैं नॉर्मल चावल यूज़ किया है, आपके पास बासमती राइस होगी तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ईजी रेसिपी है, लेकिन हम जब गुड़ ऐड करते हैं तभी थोड़ा हमें फंस जाते हैं। तो बात को याद रखिए, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं आगे बताऊंगी। तो उसके बाद है हमें थोड़ी सी इलायची पाउडर को हमें इसमें ऐड करना है। अब फाइनली अब पूरा तरीके से चावल को कुक करना है। देख लें तो अच्छे से दम पे आना है, उस टाइम तक हमें इसे चावल को कुक कर लिया है। तो आप देख ले तो हमें अभी जो सिरप है नहीं ऐड किया है, अब हम इसमें ऐड करेंगे जो गुड़ का सिरप। हाफ़ किलो चावल के लिए हाफ़ किलो गुड़ लेना है। मैं चावल गुड़ में जो पानी डाला है आपको पहले ही बताया है, चाय से कम, चाय से कप से कम, थोड़ा सा कम पानी डाल के सिरप बना के छान लिया है। वो सिरप हमें इसमें अब ऐड करेंगे। फ्लेम है मेरा हाई है, हाई में ही पका लेंगे दो मिनट के लिए। अभी जो आपका चावल है पूरा पकने के बाद ही आप क्या करना है, सिरप को डालना है। आपका चावल आधा पक चुका है तो आपका सिरप में आपका चावल पका पकेगा नहीं, वो बात को भी आपको याद रखना है। तो हमें इस तरह से दो मिनट तक पका के हमें इसे लो फ्लेम करके इसे हमें दम पे देंगे। तो लास्ट में हमें फाइनली दो या तीन टेबलस्पून हमें इसमें देसी घी ऐड करेंगे। होममेड है, आप देसी घी जो भी आपके पास है, दो स्पून हम इसमें लास्ट में ऐड कर लेंगे। तो फाइनली हमें मिक्स करके इसे हमें दम पे देंगे। कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी, जो इसकी कंसिस्ट कंसिस्टेंसी है बराबर आ जाएगी, ठीक तरह से आपको सेट दम पे हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम इसे दम पे छोड़ देंगे। तो देख ले यही मेरा ज़रदा बन के रेडी है। हमें दस मिनट के लिए दम के दे दिया था, तो ये फाइनली हमारा ज़रदा बन के रेडी है। क्वांटिटी आप एक किलो के लिए एक किलो आप गुड़ डाल सकते हैं। तो यही प्रॉब्लम होती है, तो मैं प्रॉब्लम आपको क्लियर किया है। तो मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी तो ज़रूर से लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम।